गुड आफ्टरनून स्टूडेंट्स बच्चे, हम पाठ दोहा एकादश कर रहे थे और हमने अब तक पाँच दोहे पढ़े थे कबीरदास जी के। ठीक है, अभी हम आगे कंटिन्यू करते हैं ओके निंदक नियरे राखिए आँगन कूटी छवाए, बिन पानी साबुन बिना निर्मल करे सुबाए। तो इसमें कबीरदास जी कहते हैं कि जो हमारी निंदा करता है, उसे अपने अधिकाधिक पास ही रखना चाहिए। वह तो बिना साबुन और पानी के हमारी कमियाँ बताकर हमें स्वभाव, हमारे स्वभाव को साफ करता है। तो इसमें क्या कह रहे हैं, जो लोग हमारी मतलब हमारी जो कमियाँ बताते हैं उनको क्या करना चाहिए, हम उन्हें, हमें हमें उनसे दूर नहीं रहना चाहिए, हमें उन्हें अपने पास रखना चाहिए ताकि वो हमारे अवगुण, ठीक है, जो हमारे में कमियाँ हैं, वो हमारे जो हमारे हमारे में कमियाँ हैं, हमारे स्वभाव में कमियाँ हैं, वो हमें बता सके और उन कमियों को हम सुधार सके। ठीक है। दोष पराए देखिए करी, नहीं, दोष पराए देखी करी, चला चला हसंत हसंत, अपने याद न आवी जिनका आदि न अंत। तो इसमें कबीरदास जी कह रहे हैं कि आ, हमें दूसरों के जो दोष हैं, ठीक है, वो हमें क्या है, बहुत जल्दी दिख जाते हैं, ठीक है, और उन पे हम क्या करते हैं, हँसते हैं, है ना। कि मनुष्य का स्वभाव, जैसे हम मनुष्य का स्वभाव कैसा होता है कि वो दूसरों दूसरों के दोष को देखकर हंसता है, है ना, परंतु वो अपने दोष नहीं याद करता जिनका कोई अंत ही नहीं है, है ना। क्योंकि हम हर एक इंसान में दोष होते हैं, तो कोई परफेक्ट नहीं होता, है ना, हर एक आदमी में कमियां होती हैं, परंतु हमें किसी की कमियों का, किसी के अवगुणों का हमें मजाक नहीं बनाना चाहिए, है ना। तो क्योंकि हमारे अंदर भी बहुत कमियां होंगी जिससे लोग, दूसरे लोग भी मजाक बनाएँगे, बनाते होंगे, है ना। तो किसी की कमियों को देख के हमें मजाक नहीं बनाना चाहिए, ठीक है। जाति न पूछो साधु की, पूछ लीजिए ज्ञान, मोल करो तलवार का, पड़ा रहने दो म्यान। तो इसमें कबीरदास जी कहते हैं कि हमें किसी भी सज्जन व्यक्ति की या किसी साधु की उसकी जाति नहीं पूछनी चाहिए, उनका ज्ञान, उनका ज्ञान देखना चाहिए कि वो कितने ज्ञानी हैं, ठीक है। इसमें कई बार होता है ना कि हमें किसी को, जैसे किस कोई नीची जाति का हो, ठीक है, या किसी और जाति का हो, तो उसे हमें अपने से कम नहीं मानना चाहिए, ठीक है। और उसकी हमें पहली बात तो उसकी जाति ही नहीं पूछनी, हमें इंसान को देखना चाहिए कि इंसान कैसा है, उसके उसके उसका ज्ञान, उसका अनुभव, वो हमें ज़्यादा इम्पोर्टेंट होना चाहिए, है ना। हमें उसका क्या है, उसकी जाति नहीं पूछनी चाहिए, है ना। जैसे जैसे आ, जैसे हमें तलवार का मोल करना चाहिए, ना कि म्यान क्या, है ना? म्यान क्या होती है जिसमें तलवार रखते हैं ना? तो हमें किसका आ, मोल रखना चाहिए? तलवार का, ठीक है, ना कि उसके मयान का। ओके। माला फेरत झुक गया, फेरा ना मन का फेर, कर का मन का डार दे, मन का मन का फेर। ठीक है, तो इसमें कबीरदास जी क्या कहना चाहते हैं बच्चे? इसमें कबीरदास जी कहना चाहते हैं कि कोई व्यक्ति लंबे समय तक हाथ में लेकर मोती की माला तो घुमाता है, पर उसके मन का भाव नहीं बदलता, उसका मन ही हलचल शांत नहीं होता, उसके मन चल उसके मन की हलचल शांत नहीं होती। कबीर की ऐसे व्यक्ति की सलाह है कि इसमें कबीर दास ऐसे व्यक्ति, कई बार क्या होता है कुछ लोगों का के पास हर चीज़ होती है पर उनका मन शांत नहीं, उनका उनके मन में हलचल होती रहती है, ठीक है। तो इसमें कबीरदास जी इस ऐसे मनुष्य को सलाह दे रहे हैं कि कि हाथ की इस माला को फेरना छोड़कर मन के मोतियों को बदलो या फेरो, ठीक है। तो कई इसमें क्या कह रहे हैं वो अपने मन पर, मन को अपने मन को अपने चेंज करो, ठीक है, उसको बदलने की कोशिश करो अपने, ना कि उन मोतियों को, उन मोतियों की, उन मोतियों को फेरते रहो, है ना। तो इसमें क्या कह रहे हैं इसमें, इसमें कबीरदास जी कह रहे हैं कि कुछ लोग क्या होते हैं, कुछ लोगों के पास सब कुछ होता है परंतु उनका मन खुश नहीं होता, है ना। तो उन्हें वो काम करने चाहिए जिनसे उनका मन शांत रहे और वो लोग खुश रहे, ठीक है, ओके। सोना सज्जन साधुजन टूटी जुरे सो बार, दुर्जन कुम कुम्हार के अके धक्का दरार। तो इसमें कबीरदास जी क्या कहना चाह रहे हैं? कबीरदास के कबीरदास जी के अनुसार सज्जन और साधु सोने की तरह होते हैं, ठीक है। कौन होते हैं? साधु और सज्जन व्यक्ति, ठीक है। किस की तरह होते हैं वो? सोने की तरह। सोना यदि सौ बार भी तोड़कर पुनः बनाया जाए तो तब भी उसकी चमक फीकी नहीं पड़ती। तो क्या कह रहे हैं कि जिस जो सोना होता है हम उसको, हमें ये पता है ना कि हम उसको कितनी बार भी तोड़वा ले, परंतु उसकी जो चमक होती है वो नहीं जाती, वो यूं की यूं रहती है। तो उसी प्रकार सज्जन व्यक्ति, सज्जन व्यक्ति आ, आ, मतलब उस मतलब क्या कह रहे हैं कि इसमें उसी प्रकार सज्जन व्यक्ति भी ऐसा होता है कि उसकी चमक कभी टूटती नहीं है, ठीक है।
और जो मतलब क्या होता है, सज्जन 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 व्यक्ति या साधु व्यक्ति जो भी होते हैं, वो मतलब इतने अच्छे होते हैं क्योंकि उनका स्वभाव इतना अच्छा है क्योंकि वो चेंज ही नहीं होते। परंतु इसके जो दुष्ट और स्वार्थी लोग होते हैं, ठीक है, वो कैसे होते हैं, जो एक बार टूटने पर दोबारा कभी नहीं जुड़ते, है ना। तो इसमें किसकी आ, किसकी तुलना सज्जन व्यक्ति की और साधु की तुलना किससे की है? सोने से, कि वो कितनी बार भी टूट जाए वो परंतु वो वैसे ही रहेंगे, है ना। परंतु जो दुष्ट और लोग होते हैं, है ना, और स्वार्थी लोग होते हैं, वो कैसे होते हैं? मिट्टी के घड़े होते हैं, है ना। मिट्टी के घड़े की हमने एक कहावत सुनी है ना, मिट्टी के घड़े कैसे होते हैं, जो एक बार टूट गया तो फिर दोबारा से नहीं जुड़ता। तो वैसे ही इनका स्वभाव ऐसा होता है, ठीक है ना। तो सज्जन व्यक्ति हमेशा अच्छा रहेगा, है ना, और दूसरों की हेल्प करता रहेगा, ठीक है। तो इसमें कवि यही कहना चाह रहे थे कि जो सज्जन व्यक्ति होते हैं वो सोने की तरह होते हैं, वो कभी उनको कितनी बार भी तोड़ा जाए वो वैसे ही उनकी चमक दिखेगी और वो वैसे ही रहेंगे, वो उनके स्वभाव चेंज नहीं होंगे। परंतु जो स्वार्थी लोग होते हैं वो कैसे होते हैं, वो जैसे एक बार टूट गए तो उनके ना कोई चमक रहती और वो कभी जुड़ नहीं सकते, ठीक है। तिनका कभू न निंदिए जो पायंतर होए, कबू उड़ी आखिन परे पीर घनेरी होए। तो इसमें कबीर जी कहते हैं कि एक छोटे से तिनके की भी कभी निंदा ना करो जो तुम्हारे पाँव के नीचे दब जाता है, ठीक है। यदि कभी वह तिनका उड़कर आंख में आ गिरे तो कितनी गहरी पीड़ा होती है। तो बच्चे, हमने एक चैप्टर पढ़ा था ना, आप लोगों को याद हो, एक तिनका। तो उसमें भी क्या होता है, उसमें उस कवि के साथ आपको पता है ना क्या होता है कि उसमें क्या होता है, वो जो एक तिनका उसकी आंख में गिर जाता है, है ना, तो वो कितनी पीड़ा देता है उसे, है ना, बहुत ज़्यादा पीड़ा देता है ना। तो उस दिन उस दिन उनको क्या रियलाइज़ होता है कि एक तिनका भी क्या कर देता है, पूरे घमंड को, हमारे घमंड को नष्ट कर देता है, ठीक है। तो इसमें यही बता रहे हैं कबीरदास की, कबीरदास जी कि हमें एक तिनके को भी, एक तिनके की भी निंदा नहीं करनी चाहिए, ठीक है, कि जो हमारे पैरों के नीचे होता है उसकी भी निंदा, कभी वो उड़ के हमारी आंख में आ गया तो बहुत पीड़ा देगा, है ना। तो उस चैप्टर में भी हमने यही पढ़ा था कि हमारा घमंड इतना नहीं होना चाहिए कि उसे एक तिनका भी चूर कर दे, ठीक है ना। तो इसमें हमारा बच्चे चैप्टर ख़त्म हो गया है। नेक्स्ट क्लास में हम क्वेश्चन आंसर्स करेंगे। और इसमें बच्चे अब अगर कोई दोहा आपको समझ नहीं आया हो तो मैं दोबारा से एक्सप्लेन करूँगी। Okay, thank you.